आपका कोश्चन है रूब कॉस्ट 3 पाई बाई 4 प्लस X माईनस कॉस्ट 3 पाई बाई 4 माईनस X is equal to माईनस रूट 2 साइन X ठीक है दो तो इसको आप 3 पाई बाई 4 प्लस X को जस्ट आई यू विल टेक ये और ये आपका क्या हो जाएगा B तो now it comes as cos A minus cos B that is equal to क्या होता है आपका वह हम लिखते हैं तो we can say cos A minus cos B that is equal to minus 2 sin A plus B by 2 and and here again is sin A minus B by 2 तो अब हम क्या करेंगे इसके अंदर हमारी values लिखेंगे A and B तो तो देखो आपका क्या आएगा तो it will come as minus 2 minus 2 sin और bracket के अंदर है आपका A plus B that means 3 pi by 4 plus x and plus 3 pi by 4 minus x by 2 तो यहाँ पर देखो and here 3 pi by 4 and minus 3 pi by 4 तो आपका देखो क्या आ रहा है तो it will come as minus 2 sin 3 pi by 4 plus 3 pi by 4 is 6 pi by 4 तो यहाँ पर आपका आगया 6 pi by 4 by 2 और यहाँ पर देखो क्या आ रहा है sin 2 x by 2 तो यह 2 and 2 गौन और यहाँ पर क्या हुआ आपका 2 by 1 is there तो outer to outer multiply करो inner to inner multiply करो तो यह देखो आपका क्या आएगा it will come as minus 2 sin now it is 12 pi by 4 sorry not 12 6 6 pi by 8 and here comes sin x now तो 6 pi by 8 हमारा क्या होता है वो हमको find out करना है तो pi is 180 गी है ठीक है तो इसकी value हम निकालते हैं तो pi is 180 that means 6 into 180 by 8 ठीक है तो इसको हमने 4 से कट किया तो that means 2 यह आपका आगया 45 इसको कट किया यह आपका आगया 3 तो that means it's a कितना हो गया 135 तो now we can say it's a minus 2 sin 135 को हम क्यासे लिख सकते है 90 प्लस 45 तो we can write 90 दिग्री प्लस 45 इसको आपको लिखना है पाई बाई 2 और इसको लिखना है पाई बाई 4 ठीक है ना तो हमारा देखो यह किसमें लाइक आएगा इत कमस अंदर थार्ड कॉट्रेंट ठीक है तो थार्ड कॉट्रेंट एंग थार्ड कॉट्रेंट इस नगेटी इंसाई तो नगेटीव ना और एक सित यहां दो इसमें क्या है आपका यह देखो क्या है क्या है तो यह देखो आपका क्या है तो यह देखो आपका क्या है साइन 90 प्लस 45 इस यहां पर आपका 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 साइन तो वीनोग देखो sin minus theta is, sorry, cos minus theta is cos theta. तो यह आपका क्या आगया? minus 2 cos 45 degree. And here comes sin x. तो cos 45 is 1 by root 2. तो यह आपका आगया, minus 2 into 1 by root 2. And here comes sin x. 2 and root 2 को cut करो. 1. और यह होगया आपका root 2. So that means it comes as minus root 2 sin x. ठीक है? So this is your LHS and RHS is also same.